आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल नक्षत्र पूर्व भादर्पदा रहने वाए रातरी के 7 बच कर 6 मिन तक ददुबान उत्तर भादर्पदा नक्षत्र आरंब हो जाएगा वत्योहार में अजैसा कुछ नहीं है मित्रों कर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है एक-एक मोहरतों गयम जानना है तो डिस्किप्शन में आज के धर्मशिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है सबी एक साथ मकर राशी में, चंद्रमा सनी के साथ कुम्राशी में, राहू मीन राशी में विराजित है, कुम्राशी में चंद्रमा दिन के एक बच कर 31 मिन तक रहेंगे, तो इनी सबी ग्रहों का मिलाद लहाल, आज के राशी फल में हम जानेंगे, तो आईए बात करेंगे प ताहित लेखन और कला के छेत्र से जुवे हुए हैं उनको सफलता की प्रापती हो सकती है आज कहीं आप यातरा पर जा सकते हैं अगर कोई पारिवारीक उल्जन है तो उसे सुल्जाने का ये एक अच्छा समय है आज के दिन आप अपने पारिवारी रिष्टे देने की आवे सकता है, आज के इन किया गया निवेस आपके लिए काफी फायदे मनसावित हो सकता है, लेकिन निवेस फिर भी सोच समझ कर ही करें, आपको अपने भागीदारों यानि की पार्टनर्स के विरोध का सामना भी करना पड़ सकता है, विद्यार्थी की बातके साहित दिलेखन और कला के छेतर से जुरुवे विद्यार्थियों के लिए, आज करीन अच्छा रहने वाला है, सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है, स्वास्त की बातके स्वास्त के दिश्टी से आज की आपके ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आप अपने संतान के स्वास्त की चिंता आज कर सकते हैं, तो अपने संतान के स्वास्त का ध्यान आपको रखना चाहिए, प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपकी कितनी जरूरत है आज के नीमबू अपने खादे पतात में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग किरीम करा लखी नमर आठ रहेगा बात केंगे वरिसासी की वरिसासी मचंदरमा दसमें स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा लेकिन आज आप थोरे भावुक भी हो सकते हैं किसी की बातें आपको ठेस पहुचा सकती है तो ज़्यादा भावनाओं में ना भहें वरिना आपके स्वाभिमान को भी से ठेस पहुच सकता है कुछ जात्कों के पैसे दूसरों पे खर्च हो सकते हैं जिससे घैलो जीवन में कुछ तनाओं का सामना आपको करना पर सकता है आपके जो भी प्रियेजन है वियापके भरोसे और वादे की जोरत को महसूस करेंगे व्यापार और धनकी बात करें तो जोरतक नोकरी करते हैं उन्हें आज ओफिस में अच्छा माहौल मिलेगा कामकाज के स्तर में भी सुधार होगा व्यापार से सम्मंदित आपको कहीं यात्रा प्राज जाना पर सकता है और यह आपके लिए लाबदाएक भी सिध्ध होगा प्रेम्समंदित की बात करें तो भोजन और निंद में ओनियमित ता रहेगी जिससे आपका स्वास्त थोडग मगा सकता है अगर इससे बच कर रहेंगे तो आपका स्वास्त ठीक रहेगा प्रेम समध की बात केद प्रेम समधों के लिए आज के इन आपके लिए अच्छा रहने वाला है आपका प्यार और आपका जीवन साथी कोई खुबशूरत सा ओपहार भी आपको दे सकता है आजके इन दही खाएंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग औरेंज कलर लकी नमर 11 रहेगा बात किंगे मिथुन रासिकी मिथुन रासिकी मिचंतरबा नौवे इस्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आपके काम क्या दिखता रहेगी जदा जूट बोलने से आपको बजना चाहिए इससे आपको नुकसान हो सकता है आज किन आपका कियागिया निवेस आपके लिए सुब रहेगा फिर भी निवेस सोच समझकर ही करें आज आपके सुभाव में भावकता और कामकता के दिखता रहेगी आज आपके मन में किसी प्रकार का भाय बना रहेगा मानसिक संतुनन बना के रखें काम और घरवालों का दवाव आज आपको थोड़ा गुस्सेल बना सकता है आज किन यात्रा मनुरंजन और लोगों से मिलना जुलनापका होता रहेगा व्यापार और धन की बातका है तो व्यापार में निवेस करने के योग बन रहेए अगर अच्छी योदना बनाएंगे तो आज आपके व्यापार एक पर्तिदन दी आपके सामने निर्वल सावित हो सकते हैं विद्यार्थी की बातकेत विद्यार्थियों के लिए आज करने उत्तम रहने वाल है विद्यार्थी अध्यान में अच्छा प्रतर्शन कर सकेंगे तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्ते की बातकेत आज आपको पेट से समन्दित दिक्कत का सामन आपको करना पड़ सकता है आज आपके माता का स्वास्त भी बिगर सकता है तो आपनी माता के स्वास्ते पर आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है प्रेम समन्द की बातकेत प्रेम समन्द में जीवन साथी से अच्छे समन्द बनाने की कोशिस करें उनके साथ आने वाई दिनों की यूजनाई सेर करें इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज किन अधरक अपने खादे पतार्थ में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरं काला रंग लकी नमर चार रहने वाला है बात करेंगे कारकरासी की कारकरासीम चंद्रमा आज आठमे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज बेकार के सूच में आपका समय और उर्जा दोनों बरबाद हो सकता है तो इसका ध्यान रखें बलकि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो इसका फाइदा भी आपको मिलेगा भागीदारी वाली वैविशावों में निवेस करने से बचें आज किसी परकार का जोखिम लेने से बचें आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है कुछ जातकों के लिए की गई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे आपके द्वरा के कारी से आपको यस और किर्ती की प्राप्ती भी होगी पडिवार में सोहार्दपूर्न वातवरन बना रहेगा नोकरी और कामधंदे की जगा सहयोगियों का सहयोग भी मिलेगा खर्च भी आपका बढ़ेगा आज लोग आपकी वह परसंसा करेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहे थे व्यापार और धन की बातकर आज आपका ना चाहते वे विफालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बरते वे खर्च पर नियंतन रखें यह आपके व्यापार को प्रभवित कर सकते हैं विद्यार्थी की बातकर तो आज आप कमवन चंचल रहेगा आज आप कमवन पढ़ाई में कम लगेगा फिर भी अपने मन को पढ़ाई में लगावे सफलता इसी से मिलेगी स्वास्त की बातकर तो मामली चोट और वाद वियाद से हानी हो सकती है आज आपके स्वास्त में थोड़े उतार चरहो भी आ सकते हैं तो अपने स्वास्त का ध्यान रखें प्रेम समंद की बातकर तो प्रेम समंदों में थोड़े उतार चरहो आ सकते हैं जीवन साथी से हलकी नोग जोग की संभावना बन रही है तो अपने आप पर नियांतन रखें समन्द अच्छे बना के रखने का प्रयास भी करें आज किन दूद या दूद से बनी भी चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सिल स्वाधिष्ट भोजन की प्राप्ति होगी दोस्तों और परीजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका मिल सकता है आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सब के ध्यान का केंदर बने रहेंगे व्यापार और धन की बातकत आज के दिन आपके लिए प्रापाजी में फैसले ना करें इससे जीवन में आपको आगे पस्ताना पढ़ सकता है विद्यार्थी की बातकत विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्याम रहने वाले फोन और सोशल मीडिया में अपना समय बबाद ना करें मेनद करें सफलता तभी मिलेगी स्वास् साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं इससे आपके प्रेम समन सुद्र ढोंगे आज के ब्राउन राइस याने की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग लकी नंब भी रहेंगे आज आपके खर्चे बर सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन रखें मीठी वानी बोले वानी पर अपने सयम रखें वरना आज आज आपके किसी से लराई जगरे भी हो सकते हैं आपने सहकर्मी और अधिनस करमचारियों की सला आपके लिए लाब विद्यार्थी की बात करत विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामान्य रहने वाला है आज के इन सोचल मीडिया में ज्यादा समय बरवाद ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान दे स्वास्तिक आपको आपने स्वास्तिक प्रतिस साНО रहने की ज़जरत है कभ और पेट शमन्दी विमारिया परभय相ा आपको कर सकती है प्रेहीम समन्द की बात करते हैं प्रेहीम समन्दों की द्रिष्टि से आजगा आपके लिए अच्छा रहने वाला है जीवनसाथी से सावां जश्यापका बना रहेगा आज किन साबूत अनाज खाएंगे तापके लिए सुप रहेगा आपके लिए आज का सुप रंग ब्राउन कर है लगिन एक रहने वाला है बात करेंगे तुलारासिकी तो लारासिम चंदरमा पांच में इस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपको अपने जिम्मेदारियों को समझने की अवेशक्ता है अपने जिम्मेदारी का निर्वा अच्छे धंक से करने का प्रयास करें आज आप कमन परसन न रहेगा लेकिन आलत से की अधिकता से कारियों में थोड़ा विलम भी हो सकता है लेकिन इसके बाब जूद आज करीन आपके लिए बहुत ही सकरिये और लोगों से मेल जुल भरा रहेगा आज अपने उत्साह में कमी तो बिलकुल भी नाने दे उत्साह में कमी के कारण आज आपके कारी भी प्रभावित हो सकते इसका प्रभाव आपको व्यावसाइक छेतर में भी देखने को मिल सकता है ज्यादा लाव के लिए आपको अपने कारी परनाली में सुधार करने की आवश सकता है कुछ राजिकिय सहीयोग मिलने की संभवना बन रही है संतान के साथ मतभे दुर्पन हो सकते हैं आज कोई भी महतपूर नेर्णे सोच समझ कर ही लें किसी आध्यात्मी गुरु या ज्यानी पुरुस के सलाह सहीर है व्यापारो धन की बातकेट अगर आज के दिन कोई नई व्यापारी की योजना बनाएंगे तो आने वाले समय में उसका लाव भी आपको मिलेगा आपके व्यापारिक पर्टिद्धी आज सांत नचर आएंगे विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामाने रखने वाले मेहनत करें सफलता की पाप्ति आपको होगी स्वास्त की बातकेट आज आप ठकान और अलसे का अनवाव करेंगे विएस्ति दिन चरिया होने के बाप जूद आपका स्वास्त अच्छा बना रहेगा प्रेम समन्द की बातकेट तो विवाही जातकों को ग्रिहस्त सुख मिलेगा आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की पापती भी होगी आज की ब्राउन राइस हैने की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग फिरोजी रंग लकी नमर रहने वाला साथ बात केंगे विश्चीक्रासिकी विश्चीक्रासिम चद्रमा चौथे अस्थानमे विराजी थैं जिसके प्रसुप आज आपके घर तथा कारी अस्थल में बहतर वातावरन रहने से काफी प्रसनिता होगी मित्रों या परिवार के सरस्यों के साथ मोज मस्ती भरी यातर आपको सुकून दे सकती है आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ कुछ मद्वेद वरकर सामने आ सकते हैं साथ ही लोग आपको अज समझ नहीं पाएंगे अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहीयोगी भी आपसे नाराज हो सकते हैं नोकरी करने वाई जातकों के लिए आज किन अच्छा रहने वाले उच्छ पलादिकारी आपके कारी की सरहना कर सकते हैं सरकारी काडियों साबको सफलता मिलेगी अपनों से मनमोटा होने की संभवना बन रही हैं तो उनसे अच्छे समझ बनाके रखने का प्रियास करें व्यापार अधन की बात करत आज रोजगार प्राप्ति के प्रियास सफल रहेंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए आज के इन बढ़िया रहने वाले व्यापारी वर्ग आज थोड़ा संभल कर रहें बात करेंगे विद्यार्थी की चंद्रमा के चोथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अफेक छाकरी जदा चंचल रह सकता है परहाई से आपका ध्यान भड़क सकता है तो अपने मन को परहाई में लगावें सफलता इसी से मिलेगी स्वास्ति की बात करेंगे तो स्वास्ति के दिर्ष्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान रखें प्रेम समंध की बात के तो आज के दिन आपके प्रेम समंध में थोरी खटास उत्पन हो सकती है जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद भर कर सामने आ सकते हैं तो मतभेदों से बचें आपको अपने प्रेम समंधों के परती सजेत रहना चाहिए हो सकते आपका जीवन साथ ही आपके लिए प्रयाप समय ना निकाल पाए तो उन्हें समझने का प्रयास करें आज के जौ या जौ से बनी भी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग काला रंग लगी नमर 11 रहने वाला है बात केंगे अब धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा तीस से स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज का इन आपके लिए अच्छा रहने वाला है आज आपको मान समान मिलेगा साथ ही आपको यस किरती और लावकी प्राप्ती भी होगी बुजर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन अनन्दे में बीतेगा साथी पत्नी और बच्चों के साथ यो आपका समय अच्छा बीतेगा किसी प्रिये व्यक्ती से मिलाकात आपके हो सकती है कारी अस्थल पर परिस्रम के अन्रूप लावकी प्राप्ती आपको होगी कीमती वस्तों को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भववरा रह सकता है आज आपके लिए नया कारी करने के लिए अच्छा दिन है व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और धन की देश्टी से आज की नपके लिए अच्छा रहने वाला है आज रोजगार के लिए किया गया प्रयास सफल रहेगा विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज की न सामान ने रहने वाला है मेहनेत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी तो मेहनेत में किसी प्रकार के कोई कमे बिल्कुल ना रखें स्वास्ति की बातके स्वास्ति की देश्टी से आज की नपके लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है खास करके बुजरुक जातकों को पुरानी बिमारियों से कश्ट हो सकता है प्रेम समंद की बातके तो आज पती पतनी के बीच प्रेम समंद अच्छा बना रहेगा समंदों में मदूरता बनी रहेगी अपने जीवन साथ ही के साथ समय विताएं, ये आपके प्रेम समंध के लिए अच्छा ही रहेगा आज करिंग अगर अंकुरित अनाज खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंक बैगनी राग लकिन मर रहने वाले साथ बात करेंगे मकर रासिकी मकर रासिम जंदर्मा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप कोट कचारी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा मन में किसी प्रकार की बेचेनी और चिंदाएं रह सकती है वानी और वेभार में सयम रखना आवेशक है आज आप किसी बात को लेकर भावुक हो सकते हैं आज किन खर्चों पर अपने नियंतर रखें आज आपके खर्चे बर सकते हैं कुछ जातकों को लंबा सफ़रते करना पर सकता जो काफी भाग दोर बरा भी रहेगा लेकिन साथ ही आपके लिए यह यातरा फाइदेबन भी रह सकती है व्यापार और धन की बात के दनोकरी और व्यापार से जोरे जातक आपने ओफिस या व्यापार से समदित लोगों से मिल जूर कर रहें समझ और धहरी से काम रखें साथ ही कारी अस्थल पर साभानी भी बढ़ते है आज की जल्देबाज़े में निवेस तो बिल्कुल भी ना करें अगर आपको कहीं निवेस करना भी हो तो सोच समझ कर ही करें अनभवी लोगों की सलासा ही करें वरना आपको नुकसान हो सकता है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामानी रहने वाला है आज के इन सोचल मीडिया में जदा समय बरबादना करें अपने परहाई पर दिहान दें स्वास्ते की बात करत आज के दिन आपके स्वास्ते में थोड़ा तो अच्छा रहाव आ सकता है स्वास्ते थोड़ा खराब भी रह सकता है तो अपने स्वास्ते का ध्यान रखें प्रेम समन्त की बात कर आज का दिन आपके व्यवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है जीवन साथी से सामन जस्य बना रहेगा आज किन बादाम खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग काला रंग लगी नम्मर तीन रहने वाल है बात करें कुम्रासिकी कुम्रासिकी चंद्रमा प्रथमस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसव आज के दिन आपको कहीं से सुब समाचार की प्राप्ती हो सकती है दोस्तों और प्रिये जनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा भीतेगा किसी से कुछ उपहार की भापती हो सकती है लेकिन सचेत रहें आजनासिप अजनवियों से बलकि दोस्तों से भी साध्वान रहने की आपको जरूरत है बाहर घुमने की योजना बन सकती है तथा सौरिष्ट भोजन करने का आवसर भी प्राप्त होगा आज किन आपके लिए कई तरह से फाइदेमन सावित हो सकता है क्योंकि ऐसा लगता है कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी और आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है व्यापार औधन की बात करें जो आतक नोकरी करते हैं वे अपना कारी अच्छे तरीके से करें क्योंकि आज आपके बॉस की नजर आप पर ही है वेसे भी अपने कारी को इमांदारी पुर्वक ही करना चाहिए जो आतक व्यापार करते हैं जिन्हें निवेस करना है वे आज अच्छे से सो समझ करें तभी आपको आर्थी खलाब होगा विद्यार्थी की बात करत विद्यार्थियों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने के यूग भी बन रहे हैं तो मैंने तुमें किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल नरखें. स्वास्त की बातकेट आज की दिन आपका स्वास्त एच्छा रहेगा फिर भी आपको मौसमी विवारियों से सचय रहना चाहिए. प्रेम समन्द की बात करता आज का दिन आपके जीवन साथी को भादनत्माक तरुपा ब्लेक मेल करने से आपको बचना चाहिए इससे आपके रिष्टे खराब हो सकते हैं आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजनबी या नोग जोंग का करन भी बन सकता है आज के ब्राउन राइस याने की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबन नीला रंग लेकिन नमर छे रहने वाला है बात करेंगे मीन रासी की मीन रासी में चंद्रमा 12 वे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप अगर आप आज का दिन खुस्टनवा बनना चाहते हैं तो आपको मानसिक्त नाओ और जंजटों से बच कर रहना चाहिए कुछ दिनों से आपका व्यक्ति का जीवन ही आपके ध्यान का केंदर रहा है लेकिन आज आप समाजिक कारियों पर जाध्यान दे सकते हैं और जोरत्मन बक्ति की मदद करने की कोजिश भी कर सकते हैं जहां तक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके बिगरे हुए कारे भी बनेंगे आर्थिक योद्नों के कारण आपकी कई परेसानिया कम होंगी परिवार में सांती और अनन्द का माहौल बन सकता है व्यापारो धन की बात करत नोकरी या व्यविसाइज जो भी आप काम करते हैं उसमें आपके सहीयोग्यों का सहीयोग प्राप्त होगा जिससे कारी अस्थलप माहौल अच्छा बना रहेगा आज कई स्रोतों से धनलाप की योग भी बन रहे हैं विद्यार्थी की बात करत विद्यार्थियों को आज करी मेहनद करने की आवे सकता है जो दातक आज मेहनद करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ती भी होगी तो मेहनद में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें स्वास्त की बात करत स्वास्त की देश्टी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान रखें तले भुने और मसाइदार खानों से दूर रहें प्रेम समन्त की बात करें आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पर सकता है विवाही योग जातकों के लिए आज के इन उप्युकत रहने वाला है आज के इन दूद या दूद से बनीवी चीज़े खाएंगे ताब के लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग लकी ने मर आठ रहने वाल है तो मित्रों यह तो थाच के बारा रासी का रासी फल अब जानेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय आने की गुली काल दिन के एक बच का ठावल मिर्च लेकर दिन के थीन बच कर बाइस मिर्च टक रहने वाल है इस समय में कोई बी नया काड़ी आरम करेंगे तो उसमें आपको सबलतात लगेगी दिशासुल पूरु दिशा में, पूरु दिशा में किसी भी खास प्रियोजन से याता हम न करें, आपको नुक्सान हो सकता है सुब खा दे, आज कुछ है नहीं क्योंकि आज सूम हो रहा हैं, लेकिन दरपन देखकर याताराम कहेंगे, तो आपके कारी बढ़ेंगे आज कल के संपून राशी भल के लिए जूरे रहे धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे धर्मसिक्षा जे मातादे